तो आप जीत चुके हैं एक चमचमाती रोयल इंफिल्ड बलोट अरे भाई यार मुझे तो सच मुश में यकीन नहीं हो रहा कि मैंने इसको लोटरी टिकेट से जीता है अरे अरे यकीन करो अरे भाई यार आपका बहुत बहुत शुक्रिया अब मैं यहां से जाता हूँ ओ ठीक ठीक जाओ अरे भाई यार अपन चलते हैं अब अपनी बलोट से अपने दोस्तों को दिखाने अरे भाई देखो मेरी एक न्यू बाई जो कि मैंने एक लोटरी टिकेट से जीती है तब ही मैं सोचू के ते उन्हें यह बाई काँ से कदी दिया मतलब अब मतलब क्या मतलब साफ साफ है तेरी योकाद नहीं है यह टीज करीदे की अब तुने तो ये फिरी में जीत ली अब तु इसका पेटरोल के से डलाएगा तेरी तो पेटरोल डलाने की भी उकाद नहीं है घजब बेज़ती है अरे भाई ऐसे मत को हो अब चल चल साले गरीब अब ओ मैं गरीब होते ज़्यादा दोस्ती नहीं रखता और फाल तुमें यहापे बोला लिया मुझे आज के बाद फोन मत करना और निकल यहाँ से अच्छा भाई तो तुने अपनी उकाद दिखाई दी अब टीके चलता हूँ हाँ हाँ निकल अरे भाई आज मुझे पता लग गया के पेसा है तब ही दोस्ती है मगर ऐसा क्यों चुकि तेरा मेरा जोड नहीं बनता तुमें इतने करीब और मैं इतना अमीर दे भाई ऐसा मत कहो एचल जायाते वेते भी अपने लेवल के दोस्तों के साथ रहो तो फिर ठीके चल ठीके भाई मैं इतना अमीर बनूँगा के तुझे भी दिखा दूँगा अवे तु मुझे क्या दिखाएगा मैं खुद देख लूँगा अच्छा ठीके भाई मैं अब चलता हूँ अब नहीं भी दूँगा तुमसे कभी भी अरे गाई चलो यारे बान एक प्रेंक करते हैं अरे वाँ चलो ये मैडम के साथ करते हैं प्रेंक अरे वो मैडम जी ये देखिए मैं रोयल एंफिल्ड बुलूट मुकेश अम्मानी के घर के बाहर से लाया हूँ चुरा के अचा तुझे पता भी है में कोर हूँ अरे मेडम क्या हुआ इतना गुस्ता क्यों हो रहे हो वैसे आप हो कुण अरे वो मैडम जी मैं तो आपके साथ प्रेंक कर रहा था इसा मत करो वो देखो केमरा बुलूट में लगा हुआ है हाँ मेडम जी आप बहुत ही फैमस हो जाओगे फिर अरे मेडम जी अब आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करने को बोल दो सबस्क्राइब होता है वो अरे मेडम जी रहने तो आप से नहीं होगा को मैं ही बोल के बताता हूँ हाँ तो गाइज आप हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर दो ऐसे बोलते हैं समझ गए मैंने अपनी फेमली और रिष्चिदारों का मोबाइल भी नहीं छोड़ा तो अब मेरी सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं पचास कजब बेज़ुती है अरे मुझे जाने तो मेरी सब्सक्राइबर का क्या होगा फिर्ट अरे यार इसने तो दर के बेज़दी कर दी अब मैं जा रहा हूँ अपने दादाजी के पास वो एक बहुती बड़े मोटीवेटर है तो फटक सिमा चलते हैं हाँ तो ये रहे मेरे दादाजी हाँ तो दादाजी मैं आप से केने आये ता सब लोग मुझे गरीब गरीब केते हैं बेटा इस जीवन में सिर्फ रुपे ही सब कुछ है क्या तुमने वो कहावत नहीं सुनी ना बाप बड़ा ना भाईया सबसे बड़ा रुपईया लाइक करो फोलो करो अरे लगता है दादाजी की उमर निकल गई अच्छा दादाजी चलता है बेटा एक बात और सुन ले जब तक तेरे पास पेसे हैं तब तक तेरे साथ मैं हूँ और जिस दिन तेरे पेसे खतम उस दिन मेरा तेरा दिश्टा खतम लाइक करो फोलो करो अरे गाईज आप अपन यहां से तो चलते हैं मुझे तो लगता है दादाजी मोटीवेटर के नाम पे फोलोवर बढ़ा रहे हैं लगता है मिलियंज में मामला जाएगा अब मैं पड़िक कर इतना अमीर बनूँगा पड़िक कर इतना अमीर बनूँगा के लोग मेरी अमीरी को देखके जलके राख हो जाएंगे एक करोण उपे की मिटिंग अरे यार तुम्हें तो पता है ये भी इतनी से स्टी मिटिंग नहीं करता आहां ठीक ये केंसिल करा दे चल फोन रख तो चलो यार गई दभी अपन चलते हैं फटक से अपने ओफिस अरे यार फिर फोन आ गया हाँ हाँ हलो पचास करोड की मिटिंग ठीक है मैं अभी आता हूँ तो गई दभी अपन चलते हैं जल्दी से पचास करोड की डील फाइनल करने तो गई मज़े समझ में यारा मैं कौन सी कार से चलू चलो मैं लेंबोरगिनी से चलता हूँ तो गई दभी मैं पहुच चुका हूँ तो आप जल्दी से गाडी में बेटके घर चलते हैं एरे गई जल्दी से गाडी कहा गई एरे गई ज्यार मुझे तो लगता है मेरी कार उदर खड़ी होगी चलो जल्दी से देखते हैं अरे गाइस मुझे तो मिल गई मेरी का तो अब मैं आपको बताता हूँ डील में क्या फाइनल हुआ तो डील में फाइनल हुआ कि मुझे अपने दोस्त को मारना है और अब जा रहा हूँ मैं अपने दोस्त को मारने क्या गाइस आपको भी मारना है मारो ना यार किसने मना किया है कुछे नहीं, लाइक बटन को I hope आपको वीडियो पसंद आयोगी पसंद आएई तो इस वीडियो को आपको कुछ भी नहीं करना है लाइक करना है, चैनल को सब्स्क्राइब करना है मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए हमारी वीडियो को देखते रहिए